नमस्कार दोस्तों, Sociology की super MCQ series number 85 में आपका स्वागत है। यह MCQ ugc net Jrf, assistant professor, PGT, GDC, D triple S B, UPSC एवं अन्य समाजशास्त्र संबंधी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है कि विधि संकट सम्मत की अवधारणा किसने दी है? तो विधि सम्मत संकट की जो अवधारणा है वो हैबरमास ने दी है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, और इस विधि सम्मत संकट का मतलब क्या होता है ये जानना हो तो हैबरमास का चैप्टर मैंने बनाया हुआ है, उसको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। तो वहाँ पे डिटेल में अच्छे से समझाया गया है। क्वेश्चन नंबर टू है कि किसे अल्थूजर के तार्किक विधि उपाय के रूप में रखा जा सकता है, ठीक है। तार्किक विधि उपाय की बात की है उन्होंने, शिक्षा, परिवार, राज्य नौकरशाही या फिर उपयुक्त सभी। तो इसमें देखिए शिक्षा, परिवार और राज्य नौकरशाही तीनों को रखा गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सामाजिक संरचना अल्थूजर की संकल्पना के तीन मुख्य कौन से तत्व हैं, इसमें से सही को चिन्हित करना है, ठीक है। तो पहला है अर्थव्यवस्था, राजतंत्र, विचारधारा या उपयुक्त सभी। तो देखिए इसमें अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, अर्थव्यवस्था और राज्य व्यवस्था को तो जान रहे हैं वो, लेकिन यहाँ पे विचारधारा कभी-कभी हो जाती है, कभी-कभी सांस्कृतिक व्यवस्था हो जाती है, ठीक है। इस तरह से चीज़ें रख रखी जाती है। लेकिन यहाँ पे देखिए इम्पोर्टेंट है कि आप एक बार दिमाग में अच्छे से फीड कर लें कि विचारधारा, उन्होंने अर्थव्यवस्था की बात की है, राज्य व्यवस्था की बात की है और विचारधारा, ये तीन स्तंभ होते हैं जो सामाजिक संरचना के महत्वपूर्ण घटक होते हैं और इन्हीं के द्वारा सामाजिक संरचना चलती है, ठीक है। ये अल्थूजर के अनुसार है, और दूसरे राइटर के अनुसार पूछेगा तो और भी चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है, दूसरी चीज़ें हो जाएंगी। तो किस थिंकर के अनुसार क्या बताया गया है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो जैसे ही पूछता है कि किसके अनुसार, तो उसको अंडरलाइन कर लीजिए ताकि आपके क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ना हो। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है कि सत्ता हर सामाजिक संगठन में विद्यमान है, किसने कहा? तो डेहरेनडॉर्फ। डेहरेनडॉर्फ ने सत्ता का जो सिद्धांत दिया है उनके चैप्टर मैंने बहुत ही अच्छे से समझाया है, तो आप एक बार देख लीजिए। उन्होंने सत्ता को ही सामाजिक संगठन से जोड़ा है, ठीक है, और संघर्ष की बात की उन्होंने सत्ता के अंतर्गत की है। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारत में राष्ट्रवाद ब्रिटिश उपनिवेशवाद द्वारा उत्पन्न भौतिक दशा का परिणाम है, किसने कहा है? तो A R Desai. A R Desai ने राष्ट्रवाद को ब्रिटिश उपनिवेशवाद के द्वारा उत्पन्न भौतिक दशा का परिणाम माना, यानी ब्रिटिशर्स आए और उन्होंने इतने अत्याचार किए, ऐसी दश, ऐसी दशाएं उत्पन्न कर दी कि लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना आना बिल्कुल ज़रूरी था, क्योंकि उस समय यदि ऐसा नहीं होता तो सब कुछ नष्ट हो रहा था, ठीक है। तो उनके अंदर क्रोध आया कि हमको ऐसे ही अपनी ज़मीन होते हुए भी भूख से मरने से अच्छा है कि हथियार उठा लिया जाए और अंग्रेज़ों को ही गोली मार दी जाए, ठीक है। तो इस तरह से लोग क्या कहीं बागी बनते चले गए और उन्होंने पर्सनली अपना संगठन बनाकर उनके ऊपर आक्रमण करना शुरू कर दिया छोटे छोटे गुट्स में। तो उन्होंने बताया कि राष्ट्रवाद जो आया वो ऐसे ही नहीं आया, वो ब्रिटिशर्स के द्वारा जो उत्पन्न भौतिक दशाएँ उत्पन्न की गई, उनकी ज़मीनें छीन ली गई, उनके ही घर की महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार किया जाता था, ठीक है, काफ़ी दयनीय स्थिति हो गई थी, काफ़ी क्रूरता के साथ सबसे पेश आते थे, ठीक है। तो ये सारी परिस्थितियाँ ऐसी थी कि जो कि राष्ट्रवाद को उत्पन्न करने में काफ़ी इम्पोर्टेंट सिद्ध हुई, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि ए आर देसाई किस परिप्रेक्ष्य के समाजशास्त्री हैं? तो ए आर देसाई ने कौन से परिप्रेक्ष्य की बात की है, किस परिप्रेक्ष्य के समाजशास्त्री रहे हैं? तो ये रूढ़िवादी मार्क्सवादी थे, ठीक है। मार्क्स के दो परिप्रेक्ष्य थे, एक रूढ़िवादी मार्क्सवादी था और बाद में जो संशोधन करके मार्क्स के सिद्धांत बने, जो मार्क्स ने और भी अपने संशोधन यानी जो उनके ऊपर आलोचना की गई उसमें उन्होंने कुछ संशोधन करके जो बाद की विचारधारा दी, ये उससे नहीं जुड़े थे, ये मार्क्स की प्रारंभिक विचारधारा से जुड़े थे, तो इसलिए इनको रूढ़िवादी मार्क्सवादी कहा जाता है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है कि ए आर देसाई ने भारतीय समाज की विशेषता क्या माना है? तो ए आर देसाई ने भारतीय समाज की विशेषता वर्ग को माना, ठीक है। उन्होंने वर्ग की बात की है, जैसे कार्ल मार्क्स ने वर्ग की बात की है वैसे इन्होंने भी वर्ग की बात की है और ये मार्क्सवादी थे, ठीक है, कट्टर मार्क्सवादी थे यानी रूढ़िवादी मार्क्सवादी थे। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एट है कि नृजातीय वर्णन के महत्व पर बल देने के लिए किसे जाना जाता है? तो नृजातीय वर्णन के महत्व पर बल देने के लिए मेलिनोवस्की को जाना जाता है, ठीक है। और ऐसा क्यों किया जाता है? देखिए इन्होंने सबसे पहले जनजातियों के क्षेत्र में जाकर सहभागी अवलोकन के द्वारा वहाँ के डेटा कलेक्शन किया, ठीक है, और लोगों को परिचित कराया, उनकी भावनाओं को, उनकी छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं जिसको दूसरे समाजशास्त्री इग्नोर करते चले जाते थे, इसको उन्होंने बताया, ठीक है। उनकी दृष्टि से उनको, उन्होंने उनके परंपराओं को, उनके समुदाय को, उनकी संस्कृति को देखा, इसीलिए नृजातीय वर्णन के महत्व पर बल देने के लिए सबसे ज़्यादा मेलिनोव्स्की को इम्पोर्टेंट माना जाता है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है कि समाज का प्राकृतिक विज्ञान, ये अवधारणा किसने कही? तो ब्राउन ने, ठीक है। ब्राउन ने समाज के प्राकृतिक विज्ञान की बात की है। तो ये एग्ज़ाम में कई बार आ चुका है, अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। उन्होंने एक पुस्तक भी लिखी है इसी नाम से, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर टेन है कि किसने वैधता दावों की रचना प्रक्रिया में अभिव्यक्ति क्रिया की अवधारणा की बात की है? तो अभिव्यक्ति क्रिया की बात किसने की है? हैबरमास ने की है, ठीक है। तो उनके चैप्टर में मैंने ये भी बताया हुआ है कि उन्होंने वैधता की बात की है, किस तरह से जो टेक्नोलॉजी हमारे जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में घुसती चली जा रही है, तो कहाँ तक इसको वैध माना जाए कि हाँ इसके बाद टेक्नोलॉजी को और लोगों तक जाने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा निजता का उल्लंघन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये एक प्रश्न बना हुआ है कि वैधता कहाँ तक हो, ठीक है। अभिव्यक्ति क्रिया की अवधारणा भी उन्होंने दी हुई है। तो ये जो सिद्धांत है ये हैबरमास ने दिया हुआ है। ओके फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताइए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।